यह स्टुरेंट्स तो अब हम मेटा क्या करेंगे प्रैक्टिस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस्टीस् वे यह लिए फर्स में कुछ पीजा दिये हैं जिसमें हमें क्लर करना है जो इक्वल पार्ट है उसमें हम ले कला नहीं, इसमें कलर करना है फ़र्स वाला देखे शमरे ही शाल बिशों संदेयर लिए आप फीजा के ती फूर्ट कि इप लाररिआै तो इसमें हमें कलर ऐने लिए इसमें लिए तुह अमें कलरना है तो हम उसमें color करेंगे को इसा भी color आफ कर सकते हैं जुरुरी रहें कि हम same color करें और जो eight वाला है वह भी हमारा equal parts में divided हैं हमसमें color करेंगे question number two draw and duck following figures in appreciate box इसमें देखे हैवल्स and fourths means equal parts में divided जो भी हमारे equal parts में given shapes, figures देए इन figures में से हमें वो parts जो भी figure four parts में divided है we हम fourth में लिकेंगे, जैसे यह देखे इस two equal parts में divided हैं आपने heaval's में लिखा बिए होगे ढ़ने एका। अलक्री कोई इसाक फिकल डीन कि इसाई ओने मारेसिं में यह कंद सविङ है इसाई राव किया। और अलक्री श्लेच में लिखला है। तो जो भी हुमारे 4 में उसे हमने यहां पे figures को drop किया है अब next हमारा आता है heavens and 4 यहां पे जो equal parts में divided है ठीक है? वो उसमें हमें क्या करना है? red color करना है तो यह देखे 1 part में 1 upon 2 one side हमने red color किया है यहां पे विट 2 parts में divided है तो one side हमने red किया है second is well upon 4 तो यहां पे हमें 1 part में जो numerator है उसमें हमें क्लब करना है 1 upon 4 1 part के हमें हमारा numerator है तो हम देखे 1 part में क्लब किया है यहां पे देखे 4 में से 1 part पे क्लब किया है यह 3rd में में 4 में से 1 part पे क्लब किया है C point color 1 part is it 1 upon 2 और 1 upon 4 circle दा answer इसमें one upon two and one upon four में जो भी part बांट बांट है उस में हमें करना जैसे फोर पार्ट में है डिवाइड है वन अपन फोर में यहां पर हमना वन पार्ट कलर है तो वन फोर पर हम सरकल करेंगे ठीक है यहां पर देखे टू पार्ट में डिवाइड है तो वन पार्ट में हमने कलर किया है वन अपन टू पर हम सरकल करेंगे यहां पर देखे है इक्वाल पार्ट में हमने सर्कल करेंगे ठीक एक हम इस उपार्ट काने है दो इक्वाल पार्ट में इस तायब से कर देंगे जिससे हमें पोड़ पार्ट इसे हमने 4 equal parts में divide करना है, माली जी तरच करने किसी कौन में 4 equal parts में divide करने हैं, इस टाइप छे आप इसे 4 equal parts में divide करने हैं, next हमारा आता है my turn 4, my turn 4 में draw and color, यहां पर आपको draw भी करना है और color भी करना है, to show the fraction in the given circles, जितने में वो circles को, मतलब figures को show करना है, उतरे पे हमी circle करना है, जिसे first आपका है 1 upon 2, कि के नमें लेटा है, आपका क्या है 1 and 2 parts में divide, हम बीज में line खीच देंगे तो यह 2 parts में divide जागा, 1 है 3 already show है, 1 upon 4 तो हम इसे क्या करेंगे, 4 parts में divide कर देंगे, next आपका दिया है 3 upon 4, हमें क्या है यहां पर fraction दिया हुआ है, fraction क्या हो गया, according हमें यहां पर figure को draw करना है, तो हमें हमने 4 parts में divide करके 3 parts में color किया है, next है met the fraction from the given numbers, numerators and denominators, देकि numerators 3 and denominators कितना है 7, fraction आपका क्या हो जाएगा 3 upon 7, इसी आपका 6 है and denominator आपका 7 है, fraction आपका 6 upon 7 हो जाएगा, 1 upon 8 है तो बन आपका 8 हो जाएगा, numerator आपका 7 है, denominator आपका 1 है तो fraction आपका 7 upon 1 हो जाएगा, okay, my turn 5, my turn 5 में क्या है, write a division statement for age, यहाँ पर आपको statement बताना, division का बता रहा है, first already आपको solve करके दिया, 1 upon 4 means 1 divided 4, numerator and denominator को आपको क्या आपका जाएगा, divide करना है, जैसे 4 upon 2 है, 4 divided 2, third आपका 16 upon 4, 16 divided 4, 8 upon 4 तो 8 divided 4, ठीके, अब आता है हमारा next, write the fraction and division statement for the following, यहाँ पर हमें क्या करणा fraction भी बताना है और division भी बताना है, हमें यहाँ पर देखे, balloons DM हो है, total balloons हमार पास 12 balloons है and 1 हमें बताया है, कि 1 में, 1 group में हमें 2 balloons को रखना है, हम total 6 group बनाएंगे, 12 divided 6, देखे, 12 upon 6, अगर हम इसे divide करते हैं, तो 6 तूज़ा, तूज़ा means 22 का group बनेगा, second आपका हैं यहाँ पर total आपको 16 balls दीन ही है, उस 16 balls में division statement आपका क्या होगा, 4, एक group आपको बताया है, तो बाकी के group हमें बताने हैं, तो 16 divided 4 means 16, 4 forger 16, ठीकेट, तो यहाँ पर हम 4, 4 का 4 group बन जाएंगे, माइट एंग 6, माइट एंग 6 में कहें, save the fraction bars as per given fraction then write the fraction in descending order, यहाँ पर हमें क्या करना है, descending order में बताना है, 1st में 2 upon 4 तो 2 parts हमें show किया है, 1 upon 4 तो 1 part हमें show किया है, 3 upon 4 हमें 3 parts show किया है, तो अब हाँ पर जो fraction आपको हो जाएगा, वह आपका कहा है, smallest कहा है, 1 upon 4, उसके बाद 2 upon 4, एंड उसके बाद 3 upon 4, ठीक है, यह आपका fraction हो जाएगा, आपको स्टाइब से भी लेंगे descending order में, descending के आपके सबसे ज्यादा वाला हमें सबसे पहले लिखा है, 3 upon 4 आपका सबसे smallest होगा, तो यहाँ पे आपका practice book complete होता है, अगर प्रकॉशन आपको तो उन्हों कोर्स भी आपका practice book से नहीं आता है, तो आपको उन्हों सब्सक्राइब को सकते है, Thank you class.